नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news। देश के पीएम नरेंद्र मोदी हमेशा चर्चाओं में बने रहते हैं। सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी मोदी के नाम का डंका खूब बजता है। अब देखिए, corona virus से लड़ाई में भारत सरकार द्वारा लिए गए फैसलों की पूरी दुनिया में तारीफ हो रही है। इस जानलेवा वायरस को नियंत्रित करने में पीएम मोदी को दुनिया का सबसे प्रभावशाली नेता माना गया है। देश में महामारी पर लगाम कसने के लिए पीएम मोदी के फैसलों को पूरी दुनिया में सराहा जा रहा है। अमेरिका की global data intelligence company Morning Consult political intelligence के मुताबिक पीएम मोदी कोरोना से जंग के दौरान दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता बनकर उभरे हैं। आपको बताते चलें कि अमेरिका में 1 जनवरी से 14 अप्रैल तक किए गए एक सर्वे में पीएम मोदी अट्ठासठ पॉइंट के साथ पहले स्थान पर रहे हैं। वहीं साल की शुरुआत में पीएम मोदी बासठ पॉइंट के साथ पीछे थे। इस लिस्ट में अमेरिका राष्ट्रपति donald trump और जापान के प्रधानमंत्री shinzo abe काफी पीछे हैं। लिस्ट में ट्रंप माइनस तीन पॉइंट के साथ आठवें स्थान पर है, जबकि shinzo abe लिस्ट में माइनस तैंतीस पॉइंट के साथ दसवें पायदान पर हैं। करीब साढ़े चार महीनों तक अमेरिका में हुए इस सर्वे में लोगों से पूछा गया कि कोरोना की रोकथाम को लेकर वे कौन से देश या उसके नेता को सबसे प्रभावशाली मानते हैं। इसके बाद लोगों का जवाब के आधार पर दुनिया भर के दिग्गज नेताओं को पॉइंट्स दिए गए, जिसमें पीएम मोदी बाजी मार गए। पीएम मोदी द्वारा सही वक्त पर लिए गए फैसलों को आज पूरी दुनिया में सराहा जा रहा है। पूरी दुनिया में कोरोना का संकट बढ़ता देख पीएम मोदी ने 22 मार्च से देश में 21 दिनों के lockdown की घोषणा की थी। देश में इस संक्रमण को रोकने के लिए पीएम मोदी ने बाद में lockdown 3 मई तक बढ़ाने का फैसला लिया। इस दौरान पीएम मोदी ने देशवासियों को संयम बरतने और सुरक्षा के सभी तरीकों को अपनाने का आग्रह भी किया। यही कारण है कि दुनिया के अन्य देशों की तुलना में भारत में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या काफी कम है। यकीनन जब इस तरह की चीजों में भारत के प्रधानमंत्री का नाम आता है तो देश का सीना वाकई छप्पन इंच का हो जाता है। धन्यवाद। हो।